Capital Smart City Overseas Prime 1 Sector G में इस वक डिवेलपर्ण की सूरतेहाल किया है as of first week of October 2023 इस वीडियो में आपको Sector G में जो sizes of plots हैं उनके हवाले से इसके साथ साथ जो construction और यह plots पे उनके हवाले से and Sector G में 2021 में जब इसको launch किया गया था तो सबसे पहले जो possession मिला था उस हवाले से भी बताऊंगा Capital Smart City का master plan देख सेते हैं master plan में जो आज की वीडियो है जिस district के हवाले से यह district बनता है जिसका नाम है Overseas Prime 1 अभी Overseas Prime 2 भी launch किया गया है motorway के right side पे जहांपे अभी आप 10% पे plot की booking कर सेते हैं यह वह ब्लॉक है जिसको society की तरफ से launch किया गया था 2021 में और इस ब्लॉक का society की तरफ से एक साल के अंदर possession ऑफर किया था आज की specifically वीडियो यह sector G के हवाले से है sector G के अगर वीडियो की बात करें तो मैं आपको मैप दर ज्यादा clear कर देता हूं सबसे पहले बात करेंगे सेक्टर G में सिर्फ 10 मरला के plot करें तो 10 मरला के plot अब यह जो ब्लॉक है इसकी अची बात किया है कि इस ब्लॉक के अंदर तमाम के तमाम plot जो है वो इसी वक राइट ना और developed और possessionable है और आप से 30% डाउन प्लॉक पे यनि plot की कीमत है 75 लाग रुपया 75 लाग रुपीज और आप से 30% डाउन प्लॉक पर यहां पर विद ग्रिनरी है लोकेशन के पॉइंट ऑफ इसे एंटरंस गेट के बिलकुल साथ है और इस दो साइड वे में रोड है यह 180 फीट वाइड रोट यह जब को नजर आ रहा है इसके साथ साथ यह चक्री रोड इसको वाइड किया जा रहा है तो यह दो साइड वे में प्लॉट में बॉलेवर्ड की बैक पर जहां पर इसके लावा यहां पर आप देखें तो 21 से लेके प्लॉट नमबर 26 तक यह जो 16 प्लॉट बनते हैं यह वैसे इन जेनरल मेंबर्स को अलोकेट हो चुकी है और इन प्लॉट पर भी साइड टी की तरफ से किसी तरह की पुज कि मेंबर्स खुद पॉजचन लेकर चाहें तो कर सकते हैं यह बैद नहीं आप साइटी के पड़िवी मिशिनरी निज़र आ रही है जो साइटी यहां पर चांस्ट्रक्शन कर रही हैं तो इनके जो जो बनी हुए है वह बना वह लेकिन मेंबर्स अपने प्लॉट का पॉज तो यहां से आपको जो व्यू मिलता है घर से वो इस तरह का व्यू मिलता है यानि कि आपको एक साइट से यह जबरदस पहाड़ों का व्यू मिलता है और इस साइट से आपको वाटर बाड़ी का व्यू मिलता है तो दोनों साइट से काफी अच्छा व्यू बनता है इस ब्लॉ तो दोनों साइट से एकसेस भी बनती है तो इस लिहाद से सेक्टर G की जो लोकेशन है वो काफी ज़्यादा एहम बनती है याद रे कि Overseas Prime 1 को 2021 में लाँच किया गया था और इसको साड़े तीन साल के पेमेट प्लैन पे लाँच किया गया था प्लाट एक कीमट 75 लाग रुपीज और से 30 पे आप प्लाट नंबर विद पॉजेशन ले सकते हैं याद रहे कि सेक्टर G में सिर्फ 10 मरला और एक कनाल के कुछ प्लाट हैं एक कनाल के जितने प्लाट हैं mostly पे विलास कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं और बाकी जो कुछ प्लाट हैं वो members को already allocate हो चुकी हैं तो इस ब्लॉक में आपको सिर्फ 10 मरला के reserve प्लाट जो हैं वो मिल सकते हैं इसके लाब अगर आप एक कनाल का प्लाट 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 करना चाहते हैं तो overseas prime 1, sector H और sector F में प्लाट कर सकते हैं अब बात करते हैं जी overseas prime 1, sector G में 10 मरला के प्लाट की जिनको सिर्फ से October 2021 में लाँच जा गया था याद रहे कि यह जो इतने प्लाट हैं October 2021 में जब इनको लाँच किया गया था तो पहले यहाँ पे एक और सुसाइटी नेशनल हाउसिंग सुसाइटी दिया गया है उसके बाद सुसाइटी ने पूरी सुसाइटी प्रिक्योर की फाइफ और कुछ में रोड के प्लाट हैं जहां पे सुसाइटी की दफ से 38 एक कनाल के विलाज जो हैं कंस्ट्रक्टोर हैं जो भी आपको राइट साइट पर नजर भी आ रहे हैं यह विलाज सुसाइटी की दफ से लाँच नहीं किये थे साल के पेमट प्लैन पर विलाज लॉंच किया थे जो ओवर सीज एस्ट में थे अब उन विलाज के बाद ये सेकंड डिस्टिक है जहां पर अभी सॉसाइटी की दर से कंस्ट्रक्शन की जा रही है ओवर सीज एस्ट और एक्जेक्टिव वन में विलाज ओफर किये थे पहले यह अब second time society वहाँ पे विलाज बनाके with grace structure offer करेगी 2 years के payment plan पे, अगर आप बात करेंगे sector G में 10 मला के plots की, तो sector G में जितने 10 मला के plots हैं, mostly plots ऐसे हैं कि जो अभी इस वक्ज है जिनका payment plan तकरीबर देट साल से पहने 2 साल का रहता है, तो अगर आप plot प्रिक्योर करें चाते हैं, तो वो भी आप प्रिक्योर कर सकते हैं, location के अगर बात करें sector G की, तो sector G की जो location है, overall वो बहुत prime location है, वो इस तरह से entrance के साथ right side पर, यानि कि अगर आप चक्री रोड से enter होते हैं, right side पर sector G start होता है, और main इसको एक side से 180 feet road, और दूसरी side से 120 feet road, विद linear park लगती है, इस society के इस block के दो side पर main roads है, एक चक्री road, और एक main entrance road 1 है, और दो side पर इसके linear parks है, एक sector H को divide करता है, और एक sector E को divide करता है, sector D को divide करता है, विद sector G, ये इस वक sector G के अंदर जो है, अब property पाकिस्तान में security के point वर से, जब overseas पाकिस्तानी procure करते हैं, तो सबसे safest point क्या होता है, कि आप property वहाँ पे procure करें, जहां पे आपके साथ fraud होने के chances ना हो, इस case में capital smartity, इस वक रावल पंडी इसलामबाद में सबसे बड़ा NOC hold करता है, that is 25,600 to canal, second is, तो जो इस बात का members के लिए बहुत अच्छी बात है, कि एक ऐसे project में invest करें, कि जिन के पास already ready made products है, for example, यहां पे विलास society, थारे तीन साल के payment plan, यह चार साल के payment plan पर भी offer कर सकती थी, जैसे पहले किये थे, उन विलास की बजाए society ने अब फैसला किया, कि हम इसको ready करने के बाद, मुकमल possessionable करने के बाद, फिर members को offer करेंगे, इसके लब अगर amenities की बात करें, तो इस block के अंदर जितनी amenities हैं, underground आप कहलें, saverage, underground आपका water tank, आपको सामने नदर भी आ रहा होगा यह block में, जहांसे इसको supply मिलेगी पाने की, इसके साथ साथ underground electricity, और तमाम के तमाम जो roads हैं, हर एक street के सामने, वो काफी wide roads हैं, यानि के 50 feet road जो है, वो काफी बड़ी road होती है, अगर आप physically visit करेंगे, तो आपको इसका idea हो कि, यह कितना broad road है, members के लिए, अगर आप living point से देख रहे हैं, अगर आप वो गैपिटल स्मार्टेटी या लाहर स्मार्टेटी या लाहर स्मार्टेटी में बुकिंग वालस कुछ मालूमाँ चाहिए हो, तो देख नमबर पर राप्ता करें, इसके साथ साथ हमारी website विजट करना मत भूलें, www.makansolutions.com अगर आपके विडियो ची लगए तो प्लीज डू लाएक, कमेंट और शेर और चैनल को स्ब्राइब करना मत भूलें, रिजवान ची में अगली विडियो के लिए खुदा हाफिस,